समस्कार दोस्तों बैंक टिप्टी वीकली अनालिसेस की एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ यह हमारा ब्रेकडाउन लेवल ता जैसा कि यह काफी इंपोर्टेंट लेवल है क्योंकि यहां पर दो दिन कंसॉलिडेट कर रहा हूँ जैसे यहां पर गिरावट आएगी काफी तेज मुवमेंट आपको देखने को मिलेगी और उसके बाद यहां पर 1600 पॉइंट का करेक्शन उसके पहले यहां पर अगर कंसॉलिडेचन होता है तो आप मोगमेंट को मुवमेंट को सकते हैं जैसे यहां पर कंसॉलिडेचन हुआ था काफी इंपोर्टेंट लेवल है यहां से हो सकता है मार्केट नीचे भी आए और उपर की साइड में निकल जा लेकिन आपको ध्यान रखना है लेबल देखें नीचे आने के लिए मार्केट जो यह कंसॉलिडेशन कर रहा था ना 43,600 के आसपा देखें यहां पे 4-5 दिन कंसॉलिडेशन किया उसके बाद यह यहां पे आपको आते हुए दिखेंगे यानि मार्केट अगर 43,600 के नीचे बैंक निप्टी 43,600, 445 के नीचे अगर बैंक निप्टी क्लोजिंग बैसे पे क्लोज करता है ना तभी यहां पे सेलर एक्टिव होते हुए दिखेंगे नहीं तो इस लेबल के आसपास यहां पे buyer आपको आते हुए दिखेंगे जब भी इस level के आत्पास आएगा यहाँ पर बायर एक्टिव हो जाएंगे तो यहाँ पर नजर बना के जरूर रखिएगा उपर की साइट में जो breakout लेवल होगा वो हमारे लिए होगा 44,055 का यानि 44,055 के उपर क्लोस करे जाना किएगा 44,055 के उपर बैंक निप्टी क्लोस करे और अगले दिन इसके उपर ही continue trade करेगा तो यह हमारा breakout लेवल होगा 44,055 44,055 के उपर बैंक निप्टी क्लोस करे और अगले दिन इसके उपर ही trade करे तभी यह breakout होगा और इस breakout के बाद bank nifty कहां तक जा सकता है तो bank nifty का अगला resistance हमें कहां दिखता है 44,700 से लेकर के 44,888 यह अगला resistance होगा bank nifty के लिए तो यहां पर आप नजर बना के रखिएगा जरूर देखें bank nifty week कहां पर होगा week तब होगा जब यह 43,500 के नीचे close करना 43,500, 43,600 के नीचे close करना start करेगा थोड़ा सा मजबूती कब आएगी बायर यहां पर थोड़े से aggressive कब होगे जब यह 44,500 के ऊपर close करेगा 44,500 के ऊपर close करने के बाद फिर इसका जो रेंज होगा नई रेंज होगी वह 44,800, 44,700 यह इसकी नई रेंज होगी क्योंकि अगला resistance हमारे लिए यहां पर bank nifty को देखने को मिलेगा तो यहां पर आप नजर बना के जरूर रखिएगा चलिए अब 15 मेंट के चार्ट पर देखते हैं कि हमारे expiry किस तरीके से हो सकती है और क्या important moment bank nifty दे सकता है अब यहां पर 15 मेंट के चार्ट पर देखेंगे ध्यान से तो 15 मेंट के चार्ट पर इस लेबल को ध्यान जर नजर बना के जरूर रखिएगा यहां पर important है यह range काफी important है वो है 43,800 43,800 के आसपास हमने दो बार यहां पर try किया था लेकिन उसके बाद हम नीचे की side में आ गए जो हमारा मूरत trading था वहां पर हम इसके ऊपर open हुए open होने के बाद में वहीं पर हमने consolidate किया लेकिन Monday के सथर में हम उपर open होने के बाद नीचे आ है लेकिन वापस हमने ज्यादा तर टाइम यहां पर 43,800 के ऊपर ही बिताया था तो यह हमारे लिए काफी important है कि banknifty 43,800 के ऊपर ही बना रहे है नीचे की साइट में देखेंगे तो यहां पर एक trend line द्रॉआ करेंगे तो banknifty intraday में week कब होगा intraday में week तभी होगा जब यह trend line के नीचे continue trade करेगा तो वहां पर पहला moment हमें यह देखने को मिल सकता है वो है 43,600 वस्ती का और उसके बाद अगर नीचे की side में आता है तो वो 43,500 ज्यान रखिएगा एक strong base 43,500 क्योंकि इसके ऊपर हम continue 3-4 दिन से इसके ऊपर ही trade कर रहे है तो यह हमारे लिए strong base होगा 43,500 उपर की side में निकलने के लिए वही 44,55 की उपर इसे hold करना पड़ेगा यह जो zone है थोड़ा सा confusing zone है 44,55 से लेकर के 43,600 यह confusing zone है तो इस zone में हमेशा छोटी quantity के साथ में ही trade करना पड़ेगा जब breakout होगा तो यहाँ पर आप quantity उपर की side में देख सकते हैं अपने हिसाब से अपने risk management के हिसाब से और नीचे की side में quantity तभी यहाँ पर लोग seller active होंगे कब जब यह 43,600-43,500 के नीचे यहाँ पर close करना स्टार्ट करेगा तभी यहाँ पर seller active होते हुए आपको दिखेंगे तो हमारी expiry के लिए सबसे अच्छा view यह होगा कि market इसी range में क नहीं पर भी open होता है तो ध्यान रगिएगा यह जो range है यह जो upper end है यह इसके लिए resistance का काम करेगा तो यानि यहाँ पर resistance है मीचे की side में आपको जो support है 43,600-43,700 यह support range मिलेगा तो कुछ बड़ा moment मुझे नहीं दिख रहा बड़ा moment तभी होगा जब market इस कहाँ पर आये market कल open हो यानि कल के season में market open हो और open होने के बाद में इस range के ऊपर open हो और 900 और यहाँ पर 44,000 के बीच में यह consolidate करें यह जो और जिस side में भी निकलता है उस side में आपको यहाँ पर एक अच्छी moment देखने को मिल सकती है तो ध्यान रखिएगा कि market तभी आपको move पकड़ने को मिलेगा जब यह consolidate करेगा अगर यह consolidate ना करके कल gap up open हो जाए gap down हो जाए तो gap down में एक चीज़ नजर रखिएगे कि 500 strong support है gap down में अगर 500 के आसपास consolidate करने के बाद में यह उपर की side का breakout करता है तो वापस यह 43,800 के पास जाने की कोशिज करेगा अगर यहाँ पर 500 gap down उपन होने के बाद तो यहाँ पर नीचे की side में मुझे बड़ा मूम दे दिख रहा लेकिन हाँ उपर की side में अगर इस जगे पर consolidate करता है तो उपर की side में मिल सकता है कि market वापस closing level के आसपास आने की कोशिज कर सकता है धार नखिएगा 43,800 हमारा वही range है जहां से हमने breakdown किया था तो इस level के पा पास में अब यह ध्यान रखिएगा मार्केट अगर बहुत बड़ा gap up open हो जाए मालीजे बैंक निप्टी 200-200 पॉइंट gap up उपे तो यहां पर थोड़ा सा नजर बना के रखिएगा market को consolidate होने दिजेगा उसके बाद में कोई setup बनेगा तो trade कीजेगा gap down में थोड़ा सा अच चुन्टी मिल सकती है अगर market consolidate करने के बाद में उस range को उपर की side में breakout करेगा तब यहां पे दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like और share जरूर कीजेगा मिलते हैं next video में चैहिन